नमस्कार, मैं शिवांगी, आप देख रहे हैं JMD Khabar. ATS के रिमांड पर आए Umar Gautam और Jahagir आलम ने अपने कारनामों का राज उगलना शुरू कर दिया है। बता दें, एटीएस उमर की अनगिनत विदेश यात्राओं का ब्यौरा भी जुटा रही है। सूत्रों ने बताया है कि उमर की संस्था इस्लामिक दावा सेंटर की मदद से लखनऊ की दो लड़कियों का धर्मांतरण कराया गया था। ये लखनऊ के अलीगंज और तेलीबाग क्षेत्र की रहने वाली हैं। एटीएस उमर की हर जानकारी को सत्यापित करेगी, फिर कार्रवाई करेगी। सोशल मीडिया पर वायरल दो वीडियो में उमर दावा कर रहा है कि वो इंग्लैंड, कनाडा समेत कई देशों की दर्जनों यात्राएं कर चुका है। एक वीडियो में कह रहा है कि इस्लामिक दावा सेंटर ने 1000 से अधिक लोगों के लीगल डॉक्यूमेंट तैयार कराए हैं। साथ ही कानपुर की छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी की एक लड़की का जिक्र कर रहा है कि जिसने धर्म परिवर्तन कर लिया है। उसने एक समाचार पत्र में विज्ञापन देने की बात कही है। वो ऐसे लोगों की मदद करते हैं जिन्होंने दीन कबूल किया है, उन्हें मॉरल और लीगल सपोर्ट दिया जाए। इस्लामिक दावा सेंटर में Poland, Portugal, Germany, Singapore, America और इंग्लैंड से आकर कानूनी सहायता ली है। वीडियो में गोरखपुर के भी एक व्यक्ति के इस्लाम कबूलने का जिक्र है। उमर के मुताबिक वो 18 बार इंग्लैंड और 4 बार अमेरिका की यात्रा कर चुका है। उमर ने कहा कि वो कैसे मुस्लिम बना, अगर इतिहास बताएगा तो 3-4 घंटे लग जाएंगे। कानपुर में पढ़ी एक छात्रा का भी करीब 3 साल पहले धर्म परिवर्तन कराया गया है। परास्नातक पास छात्रा सुप्रिया ने अपना नाम बदलकर आयशा रख लिया है। गिरोह का पर्दाफाश होने के बाद छात्रा के बारे में जानकारी हुई है। हालांकि अभी ये नहीं पता चल सका है कि छात्रा मूल रूप से कहां की रहने वाली है। छात्रा का धर्म परिवर्तन कराने की बात खुद मोहम्मद Umar Gautam ने स्वीकार की है। इस संबंध में यूट्यूब पर उसका वीडियो भी है। वीडियो के मुताबिक 3 साल पहले मोहम्मद Umar Gautam अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में लेक्चर देने पहुंचा था। लेक्चर के दौरान उसने इस्लाम धर्म की खासियत बताई। कहा कि जिस जिस शख्स ने इस्लाम अपनाया वह तरक्की की राह पर चलता चला गया। उसने सुप्रिया नाम की छात्रा का भी जिक्र किया। कहा था कि कानपुर के एक विश्वविद्यालय से परास्नातक की पढ़ाई करने वाली छात्रा सुप्रिया ने इस्लाम अपनाया है। लेक्चर में उसने कई और लोगों का भी जिक्र किया। जांच एजेंसियां सुप्रिया के बारे में पता करने में जुट गई हैं।
धर्मांतरण के मुद्दे पे जो दो व्यक्ति एसटीएफ के द्वारा गिरफ्तार किए गए थे, उनसे रिमांड पर लेके लगातार पूछताछ चल रही है और साक्ष्य संकलन के लिए हमारी टीमें कुछ जनपदों में और अन्य प्रदेशों में भी गई हुई हैं और जो भी सूचनाएं एकत्रित हो रही हैं उसका संकलन करके हम लोग कोर्ट में प्रोड्यूस करेंगे। और जहां तक तरह तरह की बातें मीडिया में आ रही हैं उसके बारे में अभी स्पष्ट कुछ कहा जाना विवेचना की इंटरेस्ट में उचित नहीं है और हम सारी एजेंसियों के भी संपर्क में हैं और जो सूचनाएं मिलेंगी, चाहे वो पैसे से जुड़ी हों, चाहे इनके अन्य लोगों या अन्य संगठनों से संबंधित होने के बारे में हो, जब वैसी स्थिति आएगी तो अवश्य हम प्रेस के साथ उसको साझा करेंगे।
फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी अन्य खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए JMD Khabar.